नमस्ते, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल majikirasoi में। karwa chauth की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जो भी karwa chauth के व्रत रखते हैं उनके लिए लेकर आई हूँ आज मठरी की रेसिपी, जो karwa chauth में हर घर में बनता है, जो भी karwa chauth करते हैं। तो मठरी तो बनता ही है, अब दिवाली भी आ रहा है तो आप karwa chauth पे नहीं बना रहे हैं तो आप दिवाली पे बना लें। इसे बनाना बहुत ही आसान है, एकदम पूरी वीडियो देखेंगे तो इस तरह से एकदम कुरकुरी बनेगी, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो। देखिए कितना कुरकुरा है, कितना खस्ता है, इस तरह से कितना अच्छे से टूट रहा है। तो पूरी वीडियो देखिए और इसी तरह की मठरी बनाइए और कमेंट करके बताइए कैसा बना है। तो सबसे पहले मीठी मठरी के लिए हम डो बना लेते हैं। उसके लिए एक कप मैदा और वन फोर्थ कप सूजी लिया है और दो बड़े चम्मच घी। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे, खूब अच्छी तरह मिक्स करेंगे कि मैदा, सूजी और घी अच्छी तरह मिक्स हो जाए। और मोयन इतना ही डालें, मोयन मीन्स घी, कि ये मुट्ठी बंध जाए। इस तरह से मुट्ठी बंद, ज़्यादा भी घी डालेंगे तो अच्छा नहीं है और कम भी डालेंगे तो एकदम कड़क बन जाएगा। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक कड़क डो बना लेंगे, टाइट डो बनाएंगे, जैसे पूड़ी बनाते हैं उससे भी थोड़ा सा टाइट, तो एकदम कुरकुरी बनेगा। एकदम टिप्स को फॉलो करेंगे तो एकदम अच्छे से बन जाएगा। बहुत ही आसान है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारा मीठी मठरी का डो बन के तैयार है। इसको कम से कम आधा घंटा नहीं तो चालीस मिनट के लिए इसको रेस्ट पे रख देंगे ढक के, ताकि सूखे नहीं। इस तरह से ढक के रख लेते हैं। अब हम नमकीन मठरी का डो बना लेते हैं। तो सेम क्वांटिटी लेंगे, एक कप मैदा, वन फोर्थ कप सूजी, रवा जिसको बोलते हैं, और दो बड़े चम्मच के लगभग घी ले लेंगे। और यहाँ पर नमकीन मठरी है तो इसमें थोड़ा नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार, जितना नमक खाते हैं। और ये अजवाइन है, अजवाइन को रगड़ के लगभग आधा चम्मच के लगभग है। तो क्वांटिटी अगर मैदा की बढ़ा रहे हैं तो सारी चीज़ों को उसी रेशियो में बढ़ा लेंगे। अब इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसको भी मुट्ठी बना के देख लेंगे। देखिए अच्छे से बन रहा है, सेम क्वांटिटी में है, सेम रेशियो में। अब इसको भी थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका भी उसी तरह कड़क आटा गूंद के रख लेंगे। दोनों सेम रहता है, मीठे वाले में नमक नहीं डालते हैं हम लोग और नमकीन में नमक डालते हैं। तो इस तरह से हम कड़क डो बना के रख देंगे और इसको भी आधा पौना घंटा के लिए ढक के रख देंगे तो अच्छे से बनेगा।
लगभग 45 मिनट हो गया है। अब देखते हैं ये मीठी मठरी वाला आटा है तो इसको फिर से थोड़ा सा मसल लेते हैं हाथ से और छोटी-छोटी लोइयाँ पूड़ी के जैसा काट के रख लेंगे और इसको दोनों हथेलियों के बीच में दबाते हुए अच्छे से गोल सा बना लेंगे। ये हमारा बन गया है। सभी को हमने हथेलियों के बीच में दबाते हुए थोड़ा चिकना करके इसकी लोई बना ली है और एक एक लोई करके हम बेल लेंगे और पूड़ी जैसा बेल लेंगे गोल बनाते हुए, और इस तरह से मोटा रहेगा। और अगर एकदम परफेक्ट गोल चाहिए तो इस तरह से कोई भी कटोरी आप ले लें, उसका शेप जितना बड़ा रखना है उसके हिसाब से। और इसमें फोक से हम इसमें पिंच कर देंगे ताकि ये फूले नहीं, कचौड़ी जैसा फूल ना जाए, हमें फुलाना नहीं है। इस तरह से देखिए डिज़ाइन भी आ गया और ये फूलेगा भी नहीं, एकदम तलेंगे तो खस्ता तल के तैयार होगा। इसी तरह से दूसरा भी बना लेते हैं। तो सारी पूड़ियाँ इस तरह से बना लेंगे, कट कर लेंगे कटोरी से और ये जो आटा बच रहा है इसको लास्ट में बना लेंगे, उसका भी पूरी तरह इस तरह से बना लिया है हमने। तो इस तरह से हमने सारे आटे को पूरी पूड़ी की तरह बेल लिया है और उसको फोक से पिंच कर दिया है। अब मठरी तलने की तैयारी करते हैं। तो कढ़ाई में तेल ले लिया है और एकदम स्लो गैस पे तेल को गरम किया है। एकदम हल्का गरम होना है तेल को और उसमें मठरी डालेंगे। तेज़ आंच पे मठरी नहीं बनेगा अच्छा, तो इसको एकदम धीरे स्लो गैस पे हम इसको बनाते हैं। तो बहुत स्लो है तब तक हम ये नमकीन वाली मठरी को तैयार कर लेते हैं। अब इसका भी अच्छे से थोड़ा सा मसल लेंगे और इसके भी लोइया काट लेंगे बराबर मात्रा में। तो इस तरह से इसको भी दोनों हाथों से गोल बनाते हुए इसका भी लोई बना के रख लेंगे, दोनों हाथों के बीच में दबाते हुए। अब इधर देख लेते हैं, ये बहुत स्लो गैस है ना, तो बहुत धीरे बनता है, इसको धीरे धीरे ही बनने देंगे। और तब तक हम वो नमकीन वाले को बेल के रख लेंगे। जैसे मीठे वाले को बेला था, पूड़ी की तरह बेल लेंगे और शेप देने के लिए इसको कटोरी से कट कर लेंगे। तो एक अच्छा सा शेप दिखने में अच्छा लगता है। इस तरह से काट लेंगे और इसका भी जो ये आटा बचता है उसको रखते जाएंगे। लास्ट में उसका सब मिला के एक अलग सा पूड़ी बन जाएगा उसका। इसको भी फोक से पिंच कर देंगे।
ये बन गया है। अब इस तरफ कितना देखिए कितना सुंदर कलर आया है। स्लो गैस में भी एकदम गोल्डन कलर आया है। यही कलर चाहिए और इसी तरह से पकना चाहिए धीरे धीरे। तब तक के लिए इधर फिर से हम नमकीन वाला बना लेते हैं पूड़ी। सारी पूड़ियाँ बना के रख लेंगे। नमकीन वाली सारी पूड़ियाँ हमारी बन गई हैं, ये देखिए। तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है, अच्छा लगता है तो इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये हमारा बन के तैयार हो गया है, उसको निकाल लेते हैं। अब ये हम दूसरे बार डाल देते हैं। ये सब मीठी वाली पूड़ी है, मठरी। ये दूसरी वाली भी हमारी तैयार हो गई है। इसी तरह से हमने सारे तैयारी करके रख लिया है। ये देखिए कितना सुंदर आया है, एकदम कलर इवन है, एकदम गोल गोल है ना, देखने में सुंदर लगता है। अब हम नमकीन वाले को भी तल लेते हैं उसी तरह से स्लो गैस पे। गैस स्लो ही रहेगा। अब मीठी मठरी के लिए हम चाशनी तैयार कर लेते हैं, क्योंकि वो तो धीरे-धीरे पकता रहेगा। तो हमने एक कप मैदा लिया था, तो उसके अनुसार से आधा कप चीनी लेंगे और वन फोर्थ कप इसमें पानी डाल के इसको गैस पे चढ़ा लेंगे। गैस को थोड़ा सा मीडियम पे रखेंगे और चीनी घुलने तक इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे लगने का डर है। और दूसरी, दूसरे गैस पे हमने ये नमकीन वाली मठरी चढ़ा दिया है। दूसरी तरफ वो भी चलता रहेगा, क्योंकि वो बहुत स्लो उसको तलना है ना, तो इसलिए हम इधर चाशनी बनाने के लिए रख दिया है। अब ये इस तरह से चाशनी, गाढ़ी चाशनी बनानी है, पतला रहेगा तो हमारी मठरी सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने दो इलायची तोड़ के डाल दिया है, जिसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। अब इसको चेक कर लेते हैं। इस तरह से एक तार की अच्छी सी चाशनी होनी चाहिए, गाढ़ी सी। अब हमने गैस बंद कर लिया है। अब इसको हम उतार के रख लेंगे। अब हल्की सी ठंडी हो गई है, तो इसमें जो मीठी वाली मठरी है उसको एक एक करके डिप करते हुए दोनों तरफ से और उसको निकालते जाएंगे, एक एक करके निकाल के रखेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से चीनी का कोट हो रहा है, इस पे चाशनी का कोट हो रहा है। इसको चाशनी अंदर तक नहीं भिंगाना है, सिर्फ ऊपर से कोट करना है। तो हर एक पीस को इस तरह से चाशनी में डुबाते हुए इसको हम कोट कर लेंगे। और अगर चाशनी ठंडा होकर जम जाता है तो फिर से थोड़ा सा एक चम्मच पानी डाल के उसको गर्म करके देखिए मैंने किया है अभी।
गरम करके फिर से उसमें बाकी के बचे हुए पीसेस मठरी को इसमें डिप करके कोट कर लिया है। एकदम बराबर बैठ गया है। आधा कप चीनी का जो सिरप मैंने बनाया है चाशनी का, तो पूरे में अच्छे से कोट हो गया है। ये हमारा पूरा मीठी मठरी तैयार है। अब इधर देख लेते हैं, हमारी नमकीन वाली भी मठरी तैयार होने वाली है। धीरे धीरे गैस पे ये बनता रहता है, लेकिन ध्यान देते रहें, बीच बीच में इस पे ध्यान दें और इसको पलटते रहें। ये मीठी मठरी हमारी एकदम बन के तैयार है। कितनी अच्छी लग रही है, कितना अच्छा कोट हुआ है इस पे चाशनी का, बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत टेस्टी बना है। तो इस तरह से स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे ना, तो इसी तरह से कुरकुरी मठरी आपकी भी तैयार होगी। ये हमारी नमकीन वाली बन के तैयार है, इसको भी निकाल लेते हैं। तो आप इसको इस करवा चौथ पे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और अगर करवा चौथ पे नहीं कर रहे हैं तो दिवाली पे तो ज़रूर ही करें और हमें कमेंट करके बताएं कि कैसा बना। ये देखिए कितने अच्छे तरह से कोट हुआ है दोनों तरफ से एकदम इवनली। और इसको देखिए एकदम कड़क बना है और बहुत ही टेस्टी बिस्किट के जैसा बना है एकदम मठरी। ये हमारी नमकीन वाली मठरी तैयार है। आप इस तरह से बनाएंगे तो घर वाले भी खुश हो जाएंगे। इस तरह से बनाएंगे मठरी और तो इसको आप इस महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। अगर ज़्यादा बनाना है तो ज़्यादा भी बना के रख सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं। तो इस तरह से बनाइए और कमेंट कीजिए। हैप्पी karwa chauth, एंजॉय।